सबसे पहले हम समझें कि केस क्या है तो अगर मैं केस की मोस्ट इंपॉर्टन पैशन है अगर हम अबजेक्टिव टाइप की बाग करें तो केस का फुल फॉर्म क्या होता है यह हमें समझ में होना चाहिए कंप्यूटर एडेड सोफ्विए एंजिनरीं केसि थुम हमें थुल मीं आपकर नहीं है कंप्यूटर एडेड विदेंश वर फिर नेरिबं यहिई हमने क्या इसका क्या मतलब होता है या फिर maintenance को करने में help करते हैं, ठीक है उनको हम क्या बोलते हैं, software automated tools बोलते हैं, ठीक है, अब case tools actually में होते किया हैं, यह क्या होता है, group होता है, या फिर set में बोल सकती हूं, software application programs का, जिनको किसले use किया जाता है, SDLC activities को automated करने में, है न, जो भी हम designing, coding, implementation, testing, जो भी कुछ करते हैं, वो automatically होने लग जाएं वो सारे काम, उसके लिए हम case tools को use करते हैं, और case tools क्या होते हैं, set होते हैं, किसके लिए, software application programs के, ठीक है, अब यह जो case tools होते हैं, जो project managers, analysts, engineers हैं, किसी भी software को बनाने के लिए, वो case tools का use कर सकते हैं, ठीक है, और number of case tools जो हैं, वो available हैं, जिससे कि हम software process के अलग-अलग phases में, उनको use कर सकते हैं, और एक अच्छी खासी speed में हम काम अपना पूरा कर सकते हैं, जब हम case tools को use करते हैं, तो हमारा जो project development का जो काम होता है, वो automated tools है, manually हम कोई चीज करते हैं, तो ज़्यादा time लेकता है as compared to automated tools, components देख लेते हैं case tools के, तो case tools जो होता है, इस तरीके से divided है, सबसे पहले इसमें हम central repository की बात करेंगे, उसके साथ-साथ हम upper case tools की बात करेंगे, फिर lower case tools की बात करेंगे, और फिर integrated case tools की बात करेंगे, तो central repository क्या है, आप इस तरीके से समझों कि एक data ऐसा बना हुए, इस diagram के थूँ आप देख सकते ह तो यह जो बीच में है, this is the call repository, तो इसको ही यहाँ पे central repository बोला जा रहा है, तो आप देख सकते हो कि जितनी भी activities हो रहे हैं, वो सब इस central repository से ही interact कर रहे हैं, क्यों interact कर रहे हैं, उनको जो भी required data चाहिए, वो यहाँ पे repository में रखावा है, एक store में रखावा है, ऐसे store room की तर समझो, एक store room में रखावा है, और जिसको जो भी काम है, वो सारा data उसी repository से access कर लेता है, तो उसको हम भोलते हैं, central repository, उसके बाद आते हैं, upper case tools और lower case tools, तो यह जितने भी phases हैं, वो सब यहाँ पर लिखे हो है, software जब डेबलेप होता है, तो उसकी पूरी जो life cycle है, वो इन phases से हो के निकलती है, सबसे पहले planning होते है, analysis होते हैं, तो यह जो इन洲 three मों को अपर case में रखा जाता है, फिर implementation, testing, maintenance, इनको lower case में रखा जाता है, तो जो tools इन तीनों phases में use होते हो, on the upper case tools बोलते हैं, जो इन तीनों phases में use होते हैं, tools उनको lower cases में बोलते हैं, ठीक है, और integrated case सारी के स्टेज़ेस में यूज किया जाते हैं चाहे मों साब्लाइन कॉन निट कैसे जाते हैं U वो टूज जो हमें सेम सेम फंक्शनलिटी प्रुवाइड कर रहे हैं, उनको हम एक एग्रूप में डाल देते हैं, इसके एड्वांटेज़ भी है, एड्वांटेज़ क्या हो सकते हैं, कि हम इसमें सबसे ज़्यादा जो एंफेसिस हागर हम के स्टून्स को यूज कर रहे हैं तो वो री-डिजाइनिंग पर, टेस्टिंग पर, ह्याँ थिएा भी कॉस्ट पर, इन सारी चीज़ों को रिड्यूस करने लिए काम आते हैं हमें के स्टून्स, साथ ही साथ हम किसी भी प्रोडाक्टी क्वालिटी जो है उसको भी मेंटेन रख सकते हैं या फिर में बहुत और ज्यादे इंप्रूफ कर सकते हैं के स्टूल्स को यूज करके उसके साथ हमारी जो रिक्वाइर्मेंट्स यूजर की या रियल गोड जो रिक्वाइर्मेंट्स तो हम बहुती easy manner में fulfill कर सकते हैं और उसके भी साथ हम क्या कर सकते हैं high quality products जो है वो develop कर सकते हैं अगर हम case tools को use कर रहे हैं तो यह सारे इसके advantages हो सकते हैं उसके साथ ही साथ इसके कुछ disadvantages भी हो सकते हैं जैसे कि cost अगर हम बहुत ज़्यादा case tools को use कर रहे हैं तो वो चीज हमारे लिए बहुत जादा कॉसली हो सकता है किस केस में कॉसली हो सकता है अगर हम स्मॉल प्रोजेक्ट्स की बात पर हैं अगर हम स्मॉल प्रोजेक्ट्स में केस टूल्स को यूज करते हैं तो बहुत जादा कॉसली हो सकता है अगर हम बड़े प्रोजेक्ट्स में केस टूल्स को वह बहुत बार उनको case tools को सीखना पड़ता है थी कि use करना सीखना पड़ता है उसमें कई बार बहुत सारी जो है उनको time लग सकता है जिससे कि क्या हो सकता है कि वह time consuming process हो सकता है तो लेकिन वैसे बहुत सारे उसके साथ ही होता है tool mix तो जो भी case tool हम use कर रहे हैं और जो data हमें use करना है उन दोनों चीजों को हम easily compatible बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं यह बहुत बड़ी अगर वह सही से compatibility नहीं बन पा रही है तो जो भी एक disadvantage यहां पर हो सकती है इसके साथ ही साथ की डाइग्राम में आपको अलड़ी explain कर चुकी हूं यह सारे case tools है जो की market में available हम use करते हैं और यह repository है जहांसी सब data access हो रहा है one by one हम सारे tools को एक बार देखेंगे क्या काम करते हैं तो अगर मैं diagram tools समझती हूं सबसे पहले तो जो diagram tools होते हैं यह जो हम diagram बनाते ना जैसे data flow diagram control flow diagram इस तरीके के diagrams को चीज़ों को graphical format में दिखाने के लिए हम diagram tools को use करते हैं diagram tools को use करके हम flow charts और data flow diagram यह सारी चीज़े easily बना सकते हैं उसके बाद में आता है process modeling tools तो process modeling tools में हम क्या कर सकते हैं जो भी software product हम बनाने जा रहे हैं उसके जो भी processes हमें follow करने हैं उन सारे processes की modeling यहां पर की जा सकती है जिससे की software development में help मिल सकती है उसके बाद आ जाता है project management tool project management tool में जो भी project की planning है project की cost calculate करना है afford calculate करने है project की scheduling करनी है resources की planning करनी है तो यह सारी चीज़े हम manually ना करके tools को use करके करें जिससे की हम बहुत easily और correct calculation हम कर पाएं ठीक है project management tools जो होते हैं storing और sharing में भी help करते है project information के लिए so project management tools जो है project की सारी चीज़ों को manage करने में help करता है उसके बाद में आ जाता है documentation tool तो जो भी चीज़े हमने करी हैं कि जब भी कोई काम हम कर रहें तो उसके लिए हम document generate कर रहे हैं तो document आपने पहले भी बढ़ा होगा कि documents जो है वो technical users के लिए और end users के लिए generate किये जाते हैं ठीक है तो technical users के लिए क्या होता है कि जो इन आलेस्ट होते हैं वो एक document तयार करते हैं जिसकी बेसिस पे developers वो coding करते हैं यह designing करते हैं तो documentation तयार कर दे जाती है यहां पर technical experts के लिए या पर end users के लिए जिसे कि वो अपना काम कर सके तो यह जो है क्या करते हैं जैसे कि system manual तयार करना reference manual तयार करना training manual installation manual यह सारे manual तयार किये जाते हैं documentation tools को यूज करके उसके बात में आ जाता है हमारे पास analysis tool analysis tool में हम क्या करते हैं अगर कहीं पर कोई accuracy का problem है या फिर data बहुत जादा repetition manner में है या फिर महां पर बहुत सारे errors हैं तो उन सारी चीजों को दूर करने के लिए उन सारी चीजों के analysis करने के लिए हम analysis tools का use करते हैं फिर हमारे पास designing tool designing tool क्या करता है कि यह हमारे पूरे software का एक block structure तयार करके हमको दे देता है जिससे हम पूरे project को modules में divide कर सकते हैं वो अलग-अलग blocks में पूरा structure बनाता है तो उस तरीके से हम समझ सकते हैं उसके अलग-अलग modules को और फिर उन अलग-अलग modules को break करके उनकी coding implementation easily कर पाते हैं configuration management configuration management में जो भी हमारे software related like उसके अलग-अलग versions है उसके baseline requirements है या उसके control management है यह सारी चीज़ें configuration management tools के तो handle की जा सकती है उसके साथी साथ क्या होता है कि जब हम अपने project में किसी भी तरीके के changes करते हैं जाये हो हमारे coding से related changes हो चाहीं designing से related changes हो या फिरf these changes अगर है तो उन तरीके केsan चेनजर को handle करने के लिए हमें काम करते हैं उसके बाalon पाले आता था program inious तो क्या करते हैं कि यह September प्रवाइब करते हैं जैसे कि आईडी एक्जामपल है इंटीग्रेटर इवलप्मेंट इन्वाइर्मेंट इसमें अपनी इन्विल्ड लाइबरी इस होती है तूल्स होते हैं जिनको यूज करके हम दिश्च कोडिंग कर सकते हैं उसके साथ आता है प्रोटोटाइपिंग तो इस तरीके से जो है आप पूटोटाइप तूल से हेल्प लेकर और प्रोटोटाइप तयार कर सकते हो यह जो है इसमें जो पूट प्रोटोटाइप तूल में अपनी अपनी ट्रहाफिंग्ड आपे लेक Sikh algumas इंच ता कर तूल में क्या होता है यह अग्या है जो भी हमारी एन जो भी टेक्स में डालना है उन सारी चीजहों के को यह बना कर दे देते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं वेब डब्लप्मेंट टूल्स बोलते हैं उसके बाद में आते हैं हमारे पास quality assurance टूल quality assurance टूल्स क्या होते हैं जो कि software की quality को पूरा ध्याद में रखें from initial to last phase कि जब हमने बनाना शुरू करा और तब से लेके क्या हमने customer को deliver करा तब तक कि हर चीज की quality हर अच्रिब्यूट की हर object की quality को maintain करना उसको ध्यान करना यह वह काम किसके quality assurance टूल्स का काम है तो यह quality check लगाते हैं time time पे और check करते हैं maintenance टूल जब product deliver हो गया customer को तब maintenance करना अगर कहीं प्रॉब्लम आ रही उसको solve कर देना कोई issues उसको सही कर देना तो वो maintenance का काम होता है तो इसी के साथ आपका case tools का lecture खतम होता है तो आज हमने case tools के different different चीजे देखी कि कि किस तरीके से case tools जो है वो काम करते हैं कितने तरीके क्यों होते हैं और उन खूज के बारे में भी जाना तो मिलते हैं next lecture में next video के साथ अब तक